सांपों की पूजा की जाती है आज। Nagpanchmi है आज, श्रावण मास शुक्ल पक्ष पंचमी। कहते हैं पंचमी तिथि के स्वामी सर्प यानी कि नाग देवता ही होते हैं, इसलिए आज उनकी पूजा की जाती है। और इस दिन के साथ बहुत सारी पुरानी कहानियां जुड़ी हुई हैं। पहली कहानी तो ये कि समुद्र मंथन के समय मंथन के लिए जब कोई रस्सी नहीं मिली थी तो वासुकी नाग को रस्सी की तरह इस्तेमाल किया गया था और उनको समर्पित आज का दिन होता है। उस दिन पंचमी ही थी श्रावण मास की, इसलिए Nagpanchmi manayi जाती है। दूसरी कथा महाभारत के बाद से आती है, जब अर्जुन के पौत्र यानी कि अभिमन्यु के पुत्र परीक्षित को तक्षक नाग ने डस लिया था और उनके बेटे जन्मेजय ने बदला लेने के लिए संपूर्ण सर्प जाति का विनाश करने का सोचा था और सर्प सत्र यज्ञ किया था। उसमें सारे नाग खत्म होने को ही थे, तभी आस्तिक ऋषि ने यज्ञ को रोक कर सांपों को बचा लिया था और वो उस अग्नि से थोड़ी सी शांति पा सके, थोड़ा सा उन्हें सुकून मिले, उसके लिए उन पर दूध चढ़ाया गया था, दूध से उनको नहलाया गया था। सांपों को दूध पिलाने का प्रचलन तब से। एक कथा ये भी कहती है कि कालिया मर्दनम नाग का अंत भगवान कृष्ण ने भी इसी तिथि पर किया था, इसलिए आज की तिथि को मनाया जाता है। सर्पों की पूजा जरूर करनी चाहिए, आपके हर तरह के अनिष्ट को ये रोकती है, काल सर्प दोष से भी आपको छुटकारा दिलवाती है। साथ ही साथ शिवजी भी बहुत प्रसन्न होते हैं, क्योंकि शिवजी का तो खास संबंध है ही नागों से।